करमहीन खेती करे, बैल मरे सूखा पड़े। पाकिस्तान इस वक्त वो बन गया है जो किसी भी चीज को हाथ लगाए तो वो उसके लिए बुरी खबर ही लेकर आएगी। आतंकवाद को पालने पोसने वाले पाकिस्तान को अभी और दुर्दिन देखना बाकी है। जानेंगे एफएटीएफ में पाकिस्तान के साथ क्या हो रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ ईरान रूस के नौसेना के बीच भारत ने अपनी नौसेना को क्यों घुसेड़ दी। और सबसे बड़ी खबर, पेंगोंग सो इलाके से जब चीनी सैनिक अब हट रहे हैं तो फिर भारत ने नई चुनौती चीन को क्यों दे दी है। ऐसी चुनौती जिसे चीन अपने ऊपर एक बड़ी चोट मान रहा है। चीन को बर्बाद करने के लिए एक नया फ्रंट इस बार भारत ने खोल दिया है। जानेंगे क्या है मामला, इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार। आतंकवाद पर नकेल कसने के लिए बनी संस्था एफएटीएफ, जो ये नजर रखती है कि कौन ऐसे लोगों को पैसे देते हैं और आर्थिक मदद करते हैं, उसने पाकिस्तान को उसकी करतूतों की वजह से ग्रे लिस्ट में डाला हुआ है और अब उसे ब्लैक लिस्ट करने की बात चल रही है। पाकिस्तान इन दिनों अपने सदाबहार दोस्त तुर्की और चीन की मदद से एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए हर संभव कोशिश कर रहा है। आपको बता दें, पिछली बार जून 2018 में एफएटीएफ पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करने के मूड में आ गया था, लेकिन फिर एक मौका देते हुए इसे ग्रे सूची में रखा गया था और उसे 27 पॉइंट दिए गए थे जिसे पाकिस्तान को पूरा करना था। विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी अब सभी के पैर पकड़ रहे हैं कि किसी भी तरीके से इसे ब्लैक लिस्ट में न डाला जाए और ग्रे सूची से बाहर हो जाए, क्योंकि अगर पाकिस्तान एफएटीएफ की इस बैठक में भी ग्रे लिस्ट में बना रहता है तो उसकी आर्थिक स्थिति और बेड़ा गर्क हो जाएगी। पाकिस्तान को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक और यूरोपीय संघ से भी आर्थिक मदद मिलना मुश्किल हो जाएगा। आपको बता दें, आईएमएफ ने एक बड़ा लोन पास करा है पाकिस्तान के नाम पर, वह भी रुक जाएगा और दूसरे देश भी पाकिस्तान को कोई आर्थिक मदद नहीं देंगे, क्योंकि कोई भी देश आर्थिक रूप से अस्थिर देश में निवेश नहीं करना चाहता है। 2020-21 में ही करीब 15 अरब डॉलर का कर्ज है पाकिस्तान के ऊपर, पर अब अधिकारी ये मान रहे हैं कि पाकिस्तान ब्लैकलिस्ट होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, लेकिन अगर ब्लैकलिस्ट नहीं होता है तो भी जून तक उसे ग्रे लिस्ट से बाहर तो निकाला ही नहीं जा सकता है। दुर्दिन अभी खत्म नहीं हुए हैं पाकिस्तान के। वहीं दूसरी तरफ दुनिया के पांच बहुत अहम स्ट्रेट हैं, जिनमें से तीन है बाबुल मंदब, मलका और हुरमुज। ये स्ट्रेट ऐसे स्ट्रेट हैं जो कुछ देशों के दाना पानी को बंद कर सकते हैं तो कुछ को पूरी तरीके से बर्बाद कर सकते हैं। इसके अलावे तेल और ऊर्जा के लिए भी ये बहुत ज्यादा मशहूर है। यहाँ पर पूरा खजाना भरा हुआ है। इसके अलावे व्यापार और लेन देन भी इन इलाकों पे बहुत ज्यादा होता है। वहीं कई देश अपने अपने वर्चस्व को दिखलाने के लिए इन क्षेत्रों में अपनी नौसेनाओं को उतारते हैं। वही चीज ईरान और रूस ने भी किया है। दरअसल इस वक्त ईरान पूरे विद्रोही वाले मोड में आ चुका है और बाइडेन भी चाहकर ईरान का काट नहीं निकाल पा रहे हैं। हालांकि बाइडेन ये सोचकर आए थे कि ईरान के साथ रिश्ते बेहतर होंगे, लेकिन ईरान जिस तरह से आक्रामक हो रहा है और अल्टीमेटम पर अल्टीमेटम दे रहा है, उसे देखते हुए ये लग रहा है कि ईरान अब अमेरिका से उलझना ही चाहता है और इसमें साथ देने के लिए रूस भी तैयार है। दोनों ने मिलकर ईरानी सेना, इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स और रूसी नौसेना के कई जहाज युद्धाभ्यास कर रहे हैं और यह युद्धाभ्यास सत्रह हजार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में हो रहा है। अब तक इस युद्धाभ्यास में सिर्फ ईरान और रूस थे, लेकिन पिछले मंगलवार भारत भी इसमें शामिल हो गया। वैसे तो इस युद्धाभ्यास का नाम ईरान रूस समुद्री सुरक्षा 2021 दिया गया है, पर इसमें खास मोड़ तब आया है जब ईरान और रूस की नौसेना के साथ साथ भारत की नौसेना ने भाग तो लिया ही दो दिन के अभ्यास में, पर अब चीन भी इस युद्धाभ्यास में घुसने लगा है। दरअसल ईरान की तरफ से ये कहा गया है, हम जो रूस के साथ संयुक्त अभ्यास कर रहे हैं इसमें अन्य देश भी भाग ले सकते हैं। इस बीच ईरानी नौसेना के कमांडर होसेन खजांदी ने ये कहा है कि चीन की नौसेना भी इस संयुक्त अभ्यास में भाग लेगी। ईरान, चीन और रूस साथ आकर इस सैन्य अभ्यास में भाग लेंगे, ये तो समझ में आ रहा है कि इसका टारगेट सीधा-सीधा अमेरिका है। लेकिन आप सोच रहे होंगे भारत ने इस युद्धाभ्यास में क्यों हिस्सा लिया, तो दरअसल इस युद्धाभ्यास को इस तरह से रचा गया था कि कैसे समुद्री डाकुओं से बचना है, कैसे बचाव कार्य करना है। तो वहीं ईरान और रूस के साथ भारत के संबंध बुरे नहीं हैं। ऐसे में भारत ने भी इस युद्धाभ्यास में हिस्सा ले लिया, पर अब इसका असर भारत और अमेरिका के रिश्तों पर क्या पड़ेगा वो आने वाला समय बताएगा। वहीं दूसरी तरफ ऐसा नहीं है कि चीन के साथ पंगे खत्म हो गए। हालांकि पेंगोंग सो इलाके से चीनी सेना हट रही है और इसके वीडियो और तस्वीरें भी जारी हो रही हैं, लेकिन कई इलाके अभी भी ऐसे हैं जहां चीन की सेना कुछ मीटर के फासले में भारतीय सेना के आमने सामने खड़ी है। ऐसे में भारत के लिए ये नहीं कहा जा रहा है कि चीन नाम की मुसीबत छूट गई है और भारत भी यह चीज समझता है। यही वजह है कि आज तक चीन के लिए भारत में जो रवैया था वो बिल्कुल बदल चुका है। पहले कभी भी भारत नहीं चाहता था कि चीन के किसी भी ऐसे मामले में अड़ंगा डाले जो चीन के लिए एक चुनौती मानी जाए, और खासकर भारत की तरफ से। भारत हमेशा चीन के साथ रिश्तों को सही रखना चाहता था, लेकिन रणनीतिक क्षेत्र से बाहर निकलकर अब चीन को जोरदार टक्कर दे रहा है भारत। अब भारत ने अपनी विदेश नीति बदल दी है और अब भारत दुनिया के किसी भी कोने में चीन से टक्कर लेने के लिए और चुनौती देने के लिए तैयार हो गया है और इस चीज ने चीन को परेशान कर दिया है। अब भारत ने चीन को सीधी चुनौती देते हुए उत्तरी अमेरिका और अफ्रीका में बड़ा कदम उठा लिया है, या ये कहें कि भारत ने बड़ा कांड कर दिया है। दरअसल मिडिल ईस्ट देशों से आज तक भारत खरीदता आया है कच्चे तेल, लेकिन अब भारत ने अपनी नीति बदलते हुए अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका से क्रूड ऑयल खरीदने का फैसला किया है। लेकिन भारत के इस फैसले से चीन परेशान हो गया है। कारण क्या है? दरअसल चीन इसे व्यापार में सीधे सीधे भारत की चुनौती मान रहा है। चीन को अब इस बात का डर लग रहा है कि अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका से तेल खरीदने के बहाने भारत अपनी पकड़ को मजबूत करेगा। जिस तरह से मिडिल ईस्ट से चीन को बाहर का रास्ता दिखलाया, वैसे ही अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका में भी करने जा रहा है। वैसे भारत ने अपना तर्क दिया है और भारत ने ये कहा है कि मिडिल ईस्ट से मिलने वाले तेलों की तुलना में नॉर्थ अमेरिका और अफ्रीका से मिलने वाले क्रूड ऑयल से एलपीजी और गैसोलीन ज्यादा मात्रा में निकलती है। चीन क्या सोचता है, इससे भारत को कोई फर्क नहीं पड़ता है। वैसे भी ऐसा बनना चाहिए कि कभी भी चीन जिस तरह से सीमा पर आ गया, वैसी विषम परिस्थिति खड़ी हो जाए तो भारत स्वयं ही इसे हैंडल करने में सक्षम हो, और ऐसी स्थिति तभी हो सकती है जब भारत मजबूत होगा। ये नहीं कि आज समस्या आई तो तैयारी करने लगे और कल समस्या चली गई तो तैयारियों को बंद कर दिया। वैसे आपको क्या लगता है, अगर सारी जगह से भी चीनी सेना हट जाए तो भी क्या चीन को अपना दोस्त मानना चाहिए? कमेंट कर अपनी राय बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।